इस मॉड्यूल में वर्टिब्रेट्स के अंदर Transport System हमारे अंडर अंडर डिस्कशन होगा। तो all vertebrates they have close circulatory system, क्योंकि हमने पीछे अपने पुरा जो प्रीवियस मॉड्यूल्स के अंदर इनवर्टिब्रेट्स के अंदर किसकी कुछ ऐसे ऐसे हैं जिसके अंदर ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम होता है और कुछ ऐसे भी हैं जो कि क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम होता है। लेकिन वर्टिब्रेट्स के अंदर जो सर्कुलेटरी सिस्टम है वो क्लोज टाइप है। क्लोज टाइप का मतलब यही है कि कहीं पे ब्लड जो है वो आर्टरीज और कैपिलरीज में से नहीं निकलता, बल्कि वो उसी के अंदर एक वेसल्स के अंदर ही सर्कुलेट करता रहता है। तो आ, हम कह सकते हैं कि ये ब्लड जो है it never leaves the blood vessels. तो blood moves through the heart, then through arteries, then arterioles, then capillaries, venules, veins and back to the heart. तो ये एक रूट है जो कि जनरली तमाम वर्टिब्रेट्स के अंदर ये हमें ये रूट देखते हैं हम कि हार्ट से हार्ट से ब्लड निकलता है तो वो मेन आर्टरीज़ में आता है, आर्टरीज से फिर आर्टरियोल्स में जो री ब्रांच करती हैं और री ब्रांच करती हैं, फिर उसके बाद ये कैपिलरीज में दाखिल हो जाता है, तो कैपिलरीज में से फिर वेन्यूल्स के अंदर, फिर बड़ी वेन्स के अंदर और फिर ये वापस ब्लड में आता है और इसी तरह ब्लड जो है सर्कुलेट करता रहता है। तो exchange between blood and the extracellular fluid occurs only in the capillary level. Capillaries जो हैं they are very thin और ये एक बेड सा बन जाता है, एक बहुत ही बहुत ही फाइन नेटवर्क बन जाता है जिस जिनके अंदर ब्लड फिर सर्कुलेट करता है और ये तकरीबन तमाम सेल्स के पास कोई ना कोई कैपिलरी ज़रूर पहुंचती है और वहाँ पे फिर एक्सचेंज होती है गैसियस की और ऑक्सीजन से सप्लाई, सॉरी ये फूड सप्लाई होता है और वहाँ से फिर नाइट्रोजन वेस्ट जो हैं they are collected back in the blood. तो ये एक जनरल सर्कुलेटरी सिस्टम है जो हम देखते हैं जो वर्टिब्रेट्स के अंदर। तो ये है main, this is the main pump which acts the heart. तो हार्ट से ब्लड सारी वो बॉडी को जाता है, ये दैट इज़ थ्रू दिस, इस वेसल के अंदर वो सारी बॉडी को जाएगा और ये जितने भी बॉडी पार्ट्स हैं उन्हें फिर सप्लाई होगा। मिसाल के तौर पे ये डाइजेस्टिव सिस्टम है, ये किडनीज हैं, ये फिर स्किन है और वहाँ से फिर ये वापस जाएगा, यहाँ से भी आ रहा है, यहाँ से भी आ रहा है और इस तरह it moves back into the heart. Heart से फिर ये क्योंकि ज़ाहिर है बॉडी में से आ रहा है और इसलिए हम इसको ये हार्ट ये ब्लड जो हुआ इट बी डीऑक्सीजनेटेड। तो ये ऑक्सीजनेट होने के लिए it will move into the lungs, ये इसमें आता है और यहाँ से होता हुआ लंग्स में जाएगा, वहाँ पे।
वहाँ पे ऑक्सीजनेट होगा और वहाँ पे फिर वापस आएगा और इस तरह ये ये ब्लड जो है वो सर्कुलेट करता है और यहाँ से फिर वापस लंग्स को भी जाएगा। This is general this is general हम ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम इन तमाम वर्टिब्रेट्स के अंदर, जो तकरीबन तमाम वर्टिब्रेट्स के अंदर जिन एनिमल्स के अंदर लंग्स हैं और और ये इस तरह की सर्कुलेशन होती है। इसे हम डिटेल में आइंदा मॉड्यूल्स के अंदर भी इसको देखेंगे। और ये एक ये वही चीज़ है, लेकिन ये एक्चुअल एक यूँ समझें कि कुछ तो फोटोग्राफ्स की फॉर्म में है और एक मुख्तलिफ टेक्निक से ये तमाम चीज़ें जो हैं दिखाई गई हैं। ये हार्ट है जो बाहर से नज़र आता है, यहाँ से ये एओर्टा नज़र आ रहा है, वहाँ से फिर बहुत सारी ब्रांचेस निकलती हैं और ये फिर ब्रांचेस जो हैं ये फिर मुख्तलिफ बॉडी पार्ट्स को जाती, क्योंकि ये एओर्टा में से आ रहा है इसलिए इसके अंदर ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है। और ये लंग्स को शो कर रहा है, ये हिस्सा, ये ब्रांचेस जो हैं तो ये वापस आती हैं हार्ट के अंदर और वहाँ पे फिर वहाँ से फिर जो ज़ाहिर है कि लंग्स से आ रहा होगा वहाँ पे ऑक्सीजनेट होगा ब्लड और then it is supplied to all parts of the body through the aorta. ये भी एक ये भी एक यूँ समझे कि इसके अंदर काफ़ी हद तक ओरिजिनलिटी दिखाई गई है जिसमें कि किस तरह ये आर्टरीज़ होती हैं, किस तरह ये वेसल्स होती हैं और ये बाहर से ये हार्ट कैसे लगता है। तो the heart is the center of the circulatory system. It it is it is the size of fist, ये जो मुट्ठी है इसके बराबर होता है आमतौर पे हार्ट। और ये ये center, it is one of the vital organs of the body, क्योंकि बाकी वाइटल ऑर्गन्स जो हैं वो जिक्र हम कर चुके कि ब्रेन है, देन लंग्स हैं, लिवर है, किडनीज हैं और हार्ट है। तो ये it is one of the vital organs of the body. Heart के बगैर ज़ाहिर है कि ब्लड सर्कुलेट नहीं कहेगा हो जाए होगा, तो जिसकी वजह से there is instantaneous death without the heart. और as animals become more and more multicellular और इसके अंदर कॉम्प्लेक्सिटी आती जाती है और इसके साथ ही साथ ये सर्कुलेटरी सिस्टम के अंदर भी कॉम्प्लेक्सिटी आ रही है, क्योंकि ये जैसे जैसे मल्टी सेलुलराइजेशन हो रही है और आमतौर पे सेल का बॉडी का साइज़ भी बढ़ता है, तो उस साइज़ के साथ ही ये blood circulatory system that becomes more and more complicated and very highly organized at the same time. So this is in fact, this is in fact to, this is all due for the supply of uh, oxygen, for the collection of carbon dioxide, for the supply of food, and for the collection of uh, nitrogenous waste which are to be removed from the body.
तो और इसमें ये तमाम जितना भी प्रोसेस हो रहा है ये ये obviously it is well organized and it is very much coordinated with the brain and also with the hormones. तो so the coordination of the circulatory system and the respiratory system, क्योंकि ये आ, आ, जो ब्लड है उसकी oxygenation that occurs in the lungs, वहाँ पे with is exchange of gases, this exchange of gases, और वो ऑक्सीजनेट होके ब्लड वापस आएगा हार्ट में और वहाँ से फिर by its pumping action it is distributed to all parts of the body. So this is generally, this is uh, the this is the transport system in almost all the vertebrates. So this is all about.